हेलो गाइज नमस्कार, मैं सुधाकर सिंह आप सभी सफलता की चाह रखने वाले शेर शेरनियों का Sudhakar Singh education hub YouTube परिवार में दिल खोलकर हार्दिक वंदन, अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं। आप कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बेहतर होंगे, जहां भी होंगे खुशहाल होंगे और अपनी पढ़ाई को लगातार एक किस्मत में जारी किए होंगे। गाइज मैं एक बात बोलना चाहूँगा कि लगा दे आग पानी में जवानी उसे कहते हैं, लगा दे आग पानी में जवानी उसे कहते हैं, और छीन के दिखा दे सिलेक्शन कहानी उसे कहते हैं। गाइज आज जो हम लोग चर्चा करने वाले हैं वो चर्चा करेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बोर्ड पर मेंशन है, जो चर्चा करेंगे वो चर्चा करेंगे UPSC के बारे में चर्चा करेंगे। किसके बारे में चर्चा करने वाले हैं? UPSC के बारे में चर्चा करने वाले हैं। UPSC का, UPSC की अगर मैं बात करूं तो UPSC का अगर पूरा नाम क्या है तो उसका पूरा जो नाम है, इसका पूरा नाम है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। इसका पूरा नाम क्या है? Union public service commission. UPSC का जो पूरा नाम है वह नाम है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसे हिंदी में संघ लोक सेवा आयोग के नाम से जाना जाता है। UPSC को हिंदी में संघ लोक संघ लोक सेवा आयोग के नाम से जाना जाता है और जिसे इंग्लिश में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के नाम से जानते हैं। UPSC की एक ऐसी परीक्षा है जिसमें लाखों लोग फॉर्म भरते हैं। UPSC की परीक्षा एक ऐसी परीक्षा है जिसमें लाखों लोग फॉर्म को भरते हैं और विरले लोग ही होते हैं जो इतिहास को लिखते हैं। तो गाइज आज जो हम लोग चर्चा करेंगे इसके सिलेबस के बारे में चर्चा करने वाले हैं। UPSC का सिलेबस क्या है, हमें किन स्टेज से होकर के गुजरना पड़ता है तब जाकर के हम कुछ कर पाते हैं। तो आइए सबसे पहले तो हम जानते हैं कि UPSC को क्रैक करने के लिए हमें तीन स्टेज से गुजरना पड़ता है। कितनी स्टेज से? अगर मैं बात करूं UPSC को क्रैक करने के लिए हमें कितनी स्टेज से गुजरना पड़ता है, तो UPSC को क्रैक करने के लिए हमें थ्री स्टेज से गुजरना पड़ता है। पहली स्टेज जो होती है वह प्रीलिम्स होती है, जिसे इंग्लिश में प्रीलिम्स कहते हैं और हिंदी में जिसे हम प्रारंभिक परीक्षा के नाम से जानते हैं। दूसरी स्टेज जो होती है वह जो है मेंस होती है, जिसे हिंदी में हम जो है मुख्य परीक्षा के नाम से जानते हैं। थर्ड स्टेज जो होती है इंटरव्यू होता है, जिसे हिंदी में हम जो है साक्षात्कार के नाम से जानते हैं। तो UPSC को क्रैक करने के लिए हमें कितनी स्टेज से गुजरना पड़ेगा? तो UPSC को क्रैक करने के लिए हमें तीन स्टेज से गुजरना पड़ेगा। तो कौन-कौन सी स्टेज होंगी वो उसके बारे में हम लोग जानते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो प्रारंभ तो UPSC में कौन-कौन सी तीन स्टेज हैं और कुल कितने अंकों का एक स्टेज है, उन सब के बारे में हम जानते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात कर रहा था प्रीलिम्स की, किसकी? प्रारंभिक परीक्षा, जिसे हम प्रीलिम्स के नाम से जानते हैं। जो प्रारंभिक परीक्षा होती है वह हमारे 400 अंकों का पूर्णांक होता है। कितने का होता है गाइस? 400 अंकों का प्रारंभिक परीक्षा हमें देना पड़ेगा, जिसमें हमें दो पेपर देने पड़ते हैं। कितने पेपर देने पड़ेंगे? हमें दो पेपर देने पड़ेंगे। फर्स्ट पेपर जो हमारा होगा वह होगा जीएस का, सामान्य अध्ययन का, जनरल स्टडी का होगा, जिसमें 100 क्वेश्चन हमें दिए जाएंगे। कितने? 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे और एक क्वेश्चन जो होगा वह 2 अंक का होगा, कुल 200 नंबर का होगा। पहला पेपर जो होगा जिसमें हमें 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे प्रारंभिक परीक्षा में। कितने? प्रारंभिक परीक्षा में जो 400 अंक का जो टोटल पूर्णांक होगा, इसमें दो पेपर होंगे। फर्स्ट पेपर जो होगा वह जीएस का होगा, जिसमें 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे और एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा। कितने का होगा? एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा। और क्या होगा कि और जो पेपर होगा वह पूरा 200 अंकों का होगा। 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे। समय जो होगा वह दो घंटे का होगा। कितना होगा? समय दो घंटे का होगा। 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे। एक क्वेश्चन जो होगा वह दो नंबर का होगा और 100 क्वेश्चन 200 अंकों के होंगे। तो ऐसे करके पहला पेपर जो होगा वह जीएस का होगा, जनरल स्टडी के नाम से जिसे हम जानते हैं, सामान्य अध्ययन में सारी चीजें आ जाएंगी। यह आपको सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स, जो पहला पेपर होगा 400 अंकों का, जो सेकंड पेपर होगा जिसे हम सी सेट के नाम से जानते हैं। किसके? सी सेट के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? Civil service aptitude test. इसमें क्या होगा? इसमें आपकी क्षमता को नापा जाता है। आप जो है क्वेश्चन को कितने, जो कोई भी समस्या होगी उस समस्या को कितनी जल्दी आप हल कर सकते हैं, आपकी निर्णय लेने की क्षमता कितनी अच्छी है, वह इसमें नापी जाती है सेकंड पेपर में। यहाँ पर आपको 80 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। कितने क्वेश्चन मिलेंगे? 80 क्वेश्चन मिलेंगे और एक क्वेश्चन होगा वह 2.5 अंक का होगा। ऐसे करके 100 क्वेश्चन, जो 80 क्वेश्चन होंगे वह 200 अंकों के होंगे। जो सेकंड पेपर होगा वो है सी सेट होगा, जिसमें 80 क्वेश्चन दिए जाएंगे। जो समय का टाइम दिया, समय दिया रहेगा वह दो घंटे का समय दिया रहेगा और जिसमें एक क्वेश्चन ढाई अंक का होगा। कितने का होगा? एक क्वेश्चन ढाई अंक का होगा और 80 क्वेश्चन दिए जाएंगे। ऐसे कुल मिलाकर के 200 अंकों का जो सी सेट होगा वह पेपर हमसे पूछा जाएगा। कुल मिलाकर के यह 200 अंक यहाँ फर्स्ट पेपर से और 200 सेकंड पेपर से, ऐसे करके जो कुल होंगे वह 400 अंकों का पेपर होगा। जो प्रारंभिक परीक्षा होगी यह सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स होगी। इसमें हमें क्या करना है? सिर्फ पास होना है। अगर हम प्रारंभिक परीक्षा को पास कर लेते हैं, क्या अगर हम प्रारंभिक परीक्षा को पास कर लेंगे तभी हम मेंस में बैठने के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। अगर हम इस प्रारंभिक परीक्षा को फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो हम मेंस में नहीं बैठ सकते हैं। क्या पहला पेपर और दूसरा पेपर हमें जो है पास करना बहुत अनिवार्य है। जो पहला पेपर होगा जो जीएस पूछा जाएगा, सामान्य अध्ययन पूछा जाएगा, जिसमें 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा। ऐसे करके समय दो घंटा दिया रहेगा और 100 क्वेश्चन 200 अंक के होंगे। दो घंटे में हमें हल करने होंगे। सिर्फ हमें क्या करना होगा, इसमें हमें सिर्फ पास होना होगा। दूसरा पेपर होगा सेकंड पेपर, जिसे हम सी सेट के नाम से जानते हैं, सिविल सर्विस एप्टीट्यूड टेस्ट। इसमें आपकी निर्णय लेने की क्षमता, जब आप एक अधिकारी होंगे तो आपकी जो बुद्धि लब्ध है, आपकी क्षमता है निर्णय लेने की, वह कितनी तेज है। जब क्वेश्चन में आप अपने आप को वहां पर सेट करके देखेंगे तब आप कितनी जल्दी निर्णय ले सकते हैं, वो चीज़ आपको इसमें 80 क्वेश्चनों में आपको देखने के लिए मिलेगी। तो दूसरा पेपर मैंने आपको बताया, पहला पेपर जो प्रीलिम्स के नाम से होगा, अगर आप प्रीलिम्स क्वालिफाई करते हैं, प्रारंभिक परीक्षा अगर आप क्वालिफाई करते हैं, तभी आप मेंस के लिए एलिजिबल हो पाएंगे। I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। दूसरी बात अगर मैं बात करूं मेंस की, मेंस जिसे हम मुख्य परीक्षा के नाम से जानते हैं, जो कि 1750 अंकों का होगा। कितने का होगा? 1750 अंकों का होगा, जिसमें 9 पेपर होंगे। कितने होंगे? 9 पेपर होंगे। 9 पेपर कौन-कौन से होंगे, अगले वीडियो में हम लोग आपको बारी-बारी से सारे पेपर बताएंगे। यहाँ पर 9 पेपर आपसे पूछे जाएंगे। तीसरा अगर मैं बात करूं इंटरव्यू, साक्षात्कार, जो कि 275 अंकों का होगा। कितने का होगा? 275 अंकों का होगा। अगर मैं 1750 और 275 अंकों को जोड़ देता हूं तो 2025 अंक कुल मिलाकर के हो जाते हैं। 2025 अंक में यदि आप 50% नंबर ही लाने की क्षमता रखते हैं, यदि आप 50% अंक ला सकते हैं, लगभग आप एक हजार, एक हजार समथिंग पचास पचपन के बीच में यदि आप नंबर लाएंगे तो आप टॉप कर सकते हैं, UPSC को टॉप कर सकते हैं। कितने? 2025 में यदि आप 50% से लेकर के 55% अंक यदि आप प्राप्त कर लेते हैं तो आप UPSC को टॉप कर सकते हैं। क्या? यदि आप इन दोनों परीक्षाओं में, मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार इंटरव्यू में, मेंस और इंटरव्यू में 2025 में यदि आप 50% से लेकर के यदि आप 55% तक नंबर ला सकते हैं तो आप UPSC को टॉप कर सकते हैं। जो मुख्य परीक्षा होगी जिसमें आपको नौ प्रश्न, नौ क्वेश्चन पेपर होंगे, वह आपको देने पड़ेंगे। और नौ क्वेश्चन पेपर कौन-कौन से होंगे, कौन सा पेपर कितने अंक का होगा, उन सभी पेपरों को हम अगले वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्या अगले वीडियो में हम लोग पूरी जो है डिस्कस करने वाले हैं। गाइज, आज हमने आपको बताया कि UPSC में किन स्टेजों से हमें गुजरना पड़ता है। आइए एक बार हम लोग रिकॉल कर लेते हैं कि हमें कितनी स्टेज से गुजरना पड़ेगा। UPSC को क्रैक करने के लिए हमें तीन स्टेज से गुजरना पड़ेगा। पहली स्टेज जो होगी वह होगी प्रीलिम्स होगी, जिसे हम प्रारंभिक परीक्षा के नाम से जानते हैं। दूसरी स्टेज जो होगी वह मेंस होगी, जिसे हम मुख्य परीक्षा के नाम से जानते हैं। तीसरी स्टेज जो होगी वह इंटरव्यू होगी, जिसे हम साक्षात्कार के नाम से जानते हैं। जो प्रारंभिक परीक्षा होगी वह 400 अंकों की होगी। जो मुख्य परीक्षा होगी वह सत्रह सौ पच्चीस अंक, सत्रह सौ पचास अंकों की होगी। कितने की? जो मुख्य परीक्षा होगी वह 1750 अंकों की होगी और जो साक्षात्कार होगा वह 275 अंकों का होगा। कुल मिलाकर के 1750 और 275 अंकों को जोड़ेंगे तो हम 2025 अंक पूर्णांक हमारा टोटल बनेगा। और 2025 में यदि हम 50% से लेकर के यदि हम 55% अंक लाने में सफल हो जाते हैं तो हम यहाँ पर UPSC को टॉप कर सकते हैं। और सिर्फ जो प्रारंभिक परीक्षा होगी जिसमें दो पेपर होंगे, फर्स्ट पेपर होगा सामान्य अध्ययन का और सेकेंड पेपर होगा सी सेट का, जिसमें 200-200 अंक का होगा। जो पहला पेपर होगा जीएस का, जिसमें 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दूसरा पेपर होगा सी सेट का paper civil service aptitude test के नाम से जिसे हम जानते हैं, जिसमें आपकी तार्किक क्षमता को जाना जाएगा, आपके निर्णय लेने की क्षमता को जाना जाएगा। यह आपको 80 क्वेश्चन इसमें आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर आप इसको क्वालिफाई करते हैं तो ही आप मेंस में बैठ सकते हैं। अगर आप इसको क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो आप मेंस के बैठने के लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। गाइज आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग पुनः फिर मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।